नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक और फ्रॉड के बारे में और ये रिलेटेड है स्टॉक मार्केट से। आपको पता होगा आप में से जितने भी लोग स्टॉक मार्केट पर इंटरेस्टेड होते हैं, शेयर्स परचेजिंग सेलिंग करते हैं, तो I am sure आपने जो बिजनेस चैनल्स हैं उसको जरूर देखा होगा या फिर सुना होगा, जैसे कि जी बिजनेस हो गया। वैसे ही CNBC का ही जो एक चैनल है, हिंदी चैनल, जिसका नाम है cnbc awaaz, उनके एक anchor हैं जिसका पिक्चर यहां पर आप देख सकते हो, hemant ghai. उन्होंने यहां पर एक काफी बड़ा फ्रॉड किया है। फ्रॉड ये किया है दोस्तों कि वो चैनल पर आकर स्टॉक की रिकमेंडेशन देते हैं, मतलब कहते हैं कि ये स्टॉक का दाम इस समय सौ रुपए चल रहा है और ये आप खरीद सकते हो और आपको हो सकता है इससे प्रॉफिट होगा, ये इसका दाम एक सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा। मतलब रिकमेंडेशन जो होता है यूजुअली आपने देखा होगा कि ये स्टॉक आप परचेज करिए, ये शेयर परचेज करिए और ये आप डे के एंड तक आपको इतना प्रॉफिट हो सकता है, ऐसा बताया जाता है टीवी चैनल्स पर। तो उसी को यहां पर एंकरिंग करते थे hemant ghai और यहां पर उनके पास पहले से ही कुछ इंफॉर्मेशन होती थी जिसका उन्होंने गलत फायदा उठाया। तो यहां पर आप न्यूज में देख सकते हो, SEBI bans CNBC Awaaz show host Hemant Ghai. और सिर्फ वही नहीं, उनकी जो फैमिली मेंबर हैं, उनकी जो पत्नी है, वाइफ है, मदर हैं, उनके ऊपर भी ये चार्ज लगाया गया है क्योंकि उनके अकाउंट से ये ट्रांजैक्शंस किए जाते थे। तो कैपिटल मार्केट से उनको एक तरह से बैन कर दिया गया है, CNBC ने भी उनको एक तरह से टर्मिनेट कर दिया है। तो ये पूरा मामला है क्या, किस तरह से वो फायदा उठाते थे, ये एक चीज क्या है, आप में से कई लोगों की रिक्वेस्ट आई थी तो इसके इसी के बारे में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो sebi ने securities exchange board of India, जो कि हमारे देश के अंदर कैपिटल मार्केट की रेगुलेटर है, मतलब कि जितने भी स्टॉक मार्केट वगैरह से रिलेटेड जो चीजें होती हैं उसको रेगुलेट किया जाता है। तो उन्होंने पिछले वीक की ही बात है, cnbc awaaz के जो शो होस्ट किया जाता था hemant ghai के द्वारा, उनको और उनके साथ साथ उनकी जो वाइफ है, मदर है, उनको यहां पर बैन कर दिया है कैपिटल मार्केट में इंडल्ज होने से। और यहां पर कोई भी प्रकार की वो जो सेवाएं हैं, जो एडवाइस हैं, वो यहां पर अभी के लिए नहीं दे पाएंगे। अब देखिएगा, जब हम स्टॉक मार्केट की बात करते हैं तो दो वीक पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था कि स्टॉक प्राइसेस का मैनिपुलेशन किया कैसे किया जाता है। तो ये आप पूरा वीडियो देख सकते हो, इसमें काफी कुछ आपको जानकारी मिलेगा, आप बच कैसे सकते हैं वो भी आप देख सकते हो इसके अंदर। लेकिन इसमें मैंने आपको एक चीज बताया था। तो बेसिकली क्या किया जाता है, कई बार स्टॉक के जो प्राइसेस हैं उसको मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है। तो स्टॉक के प्राइसेस कैसे मैनिपुलेट कर सकते हो, आप मार्केट में ऐसी खबर फैला दो कि ये स्टॉक का प्राइस बढ़ने वाला है, तो उसकी वजह से क्या होगा, लोग उसको परचेजिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो यहां पर लोग ज्यादा से ज्यादा खरीदेंगे खरीदेंगे खरीदेंगे, उसकी वजह से क्या होगा, बाइंग बढ़ रहा है, मतलब कि डिमांड बढ़ रहा है। तो किसी भी चीज का डिमांड बढ़ता है तो उसका प्राइस भी बढ़ने लगता है। तो इस केस में क्या होगा कि आपने रिकमेंडेशन दिया, स्टॉक प्राइस बढ़ गया, लेकिन आपने क्या किया था, पहले से ही उस स्टॉक को खरीदा हुआ था और जैसे ही उसका स्टॉक प्राइस बढ़ता है आप उसको बेचना स्टार्ट कर देते हो, और उसकी वजह से क्या होता है कि अचानक से वो स्टॉक का प्राइस नीचे आना लगता है, लेकिन आपको तो बेनिफिट हो गया, तो यही होता है स्टॉक मैनिपुलेशन। कुछ इसी प्रकार की चीजें यहां पर hemant ghai के द्वारा की गई थी। तो बेसिकली मैं अगर आपको बताऊं तो cnbc awaaz के अंदर रोज मॉर्निंग में करीब साढ़े सात बजे के आसपास एक शो आता है जिसका नाम है स्टॉक 2020। ध्यान रखिएगा, स्टॉक 2020 किसी शेयर का नाम नहीं है, स्टॉक 2020 एक प्रोग्राम का नाम है। जैसे कि अ, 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 सोनी पर आता है अ, आपका कपिल शर्मा शो, ठीक है, वो इस, वो आपका शो का नाम है। वैसे ही ये स्टॉक 2020 ये होस्ट किया जाता था hemant ghai के द्वारा। और स्टॉक 2020 इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि यहां पर क्या कहते थे वो लोग कि सुबह आप कहते थे कि जैसे ही स्टॉक मार्केट खुलता है नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आप ये वाला स्टॉक खरीद सकते हो। उन्होंने कोई छोटा मोटा कोई भेल कह दिया, कह दिया एस ए I L ये वाला स्टॉक खरीद लीजिए, मतलब कि वो रिकमेंडेशन देते कि जैसे ही ये स्टॉक मार्केट खुलेगा आप इस प्राइस पर उसको खरीद सकते हैं और डे के एंड होते होते उसी दिन यहां पर आप उसको शाम तक बेच सकते हैं और उसके बीच में आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो हो सकता है उन्होंने कह दिया कि 95 पर आप इसको खरीद लीजिए और ये डे के एंड में 98 चला जाएगा, 100 चला जाएगा, तो आपको इस बीच का जो प्रॉफिट है वो मिल जाएगा। तो इस तरह के रिकमेंडेशन दिए जाते हैं, लेकिन इस रिकमेंडेशंस के बीच में उन्होंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इसका गलत फायदा उठाया। sebi ने अपने इंटरिम ऑर्डर में यह चीज कहा है और यह कहा है कि यहां पर इसका गलत फायदा उठाते हुए उनको कुछ बेनिफिट हुआ है और इसीलिए उनको डायरेक्ट किया गया है hemant ghai को कि यहां पर किसी भी प्रकार का पार्टिसिपेशन नहीं कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट एडवाइस अब से वो नहीं देख सकते हैं। मतलब कि जब तक डायरेक्शंस ना आ जाए, फर्दर डायरेक्शंस, यहां पर उनके द्वारा ऐसी कोई भी चीजें नहीं की जा सकती हैं। और यहां पर बताया गया है कि 2.95 करोड़, करीब 3 करोड़ के आसपास उन्होंने बेनिफिट उठाने की कोशिश की है, तो उनका ये जो अमाउंट है वो भी एक तरह से सीज किया जाता है, उनको ये पेमेंट करना होगा अभी के लिए। तो ये तो अभी का सिचुएशन है, लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि उन्होंने फायदा कैसे उठाया, ये 2.95 करोड़ आया कैसे। तो देखिए उन्होंने क्या किया, अपनी जो वाइफ है जया hemant ghai और उनकी जो मदर है, दोनों का डीमैट अकाउंट खुला हुआ था, उस अकाउंट के थ्रू यहां पर उन्होंने बेनिफिट उठाने की कोशिश की। तो बेसिकली इसमें किया क्या जाता था, अब मैं आपको एक एग्जांपल से समझा रहा हूं, उसको ध्यान से सुनिएगा। सपोज मैं कहता हूं आज मंडे है, ठीक है, आज मंडे है और कल ट्यूसडे है, आप एग्जाम्पल समझो। तो यहां पर मुझे क्या है, मैं एक तरह से ट्यूसडे को एक शो होस्ट करूंगा सुबह, ट्यूसडे को सुबह साढ़े सात बजे मैं एक शो होस्ट करने वाला हूं जिसका नाम है स्टॉक 2020, जो कि hemant ghai ऐसा करते थे। तो यहां पर साढ़े सात बजे के आसपास मैं आपको ओपिनियन दूंगा, आपको रिकमेंडेशन दूंगा कि एक स्टॉक, एक स्टॉक का नाम है एबीसी, आप इसको खरीद लेना 90 रुपीस पर और दिन के एंड तक, मतलब साढ़े तीन बजे तक जब स्टॉक मार्केट बंद होता है उसके पहले पहले आप उसको बेच सकते हो, तब तक इसका दाम आपको 95 रुपीस, 96 रुपीस हो जाएगा। तो आपको लगेगा इसमें प्रॉफिट होगा। तो यहां पर आप क्या करोगे, जैसे ही मार्केट खुला ट्यूसडे को आपने ये खरीद लिया, खरीदना स्टार्ट कर दिया, 90 रुपीस, 91 रुपीस चला गया, 92 रुपीस हो गया। तो आपको लगेगा कि हाँ मैं वेट करता हूं 95 रुपीस तक मुझे फायदा हो जाएगा। लेकिन अब देखिए क्या करता हूं, मैंने क्या किया, मंडे को पहले ही मुझे इसके बारे में इंफॉर्मेशन थी, मैंने मंडे को ही क्या किया, मार्केट क्लोज होने से पहले ये वाला जो स्टॉक था एबीसी उसको पहले ही मैंने खरीद लिया 89 रुपीस पर, 90 रुपीस पर, मतलब पहले ही मैंने इसको खरीद लिया था।
तो कल के डेट में क्या होता है, जब मैं इसको रिकमेंडेशन दूंगा तो अचानक से क्या होता है कि बहुत सारी बाइंग आ जाती है स्टॉक में। मतलब कि मैंने पूरे देश के अंदर वो न्यूज चल रहा है, पूरे इतने सारे लोग देख रहे हैं, तो सभी लोग क्या करते हैं अचानक से उसको खरीदना स्टार्ट कर देते हैं। तो अचानक से उसका प्राइस क्या होता है कि जैसे ही मार्केट खुलता है उसका प्राइस में भी हो सकता है 92 पर खुल जाए, 93 पर खुल जाए। तो मैंने तो क्या किया था, मंडे को ही इसको खरीद लिया था 89 रुपीस पर, 90 रुपीस पर। तो मुझे तो मार्केट खुलते ही यहां पर फायदा हुआ। तो मैं क्या करूंगा कि इसको तुरंत यहां पर बेचना स्टार्ट कर देता हूं। तो मुझे जो 2-3 रुपए का यहां पर बेनिफिट, आप ध्यान रखिएगा, एक, एक मैं 100 रुपए में से 2-3 रुपए का बेनिफिट कह रहा हूं। तो आप इमेजिन कर सकते हो अगर मैंने लाख रुपए, 5 लाख रुपए अगर निवेश किया है तो मुझे ओवरऑल कितना बेनिफिट हो सकता है। एक शेयर का, शेयर पे मुझे 3 रुपए 4 रुपए का बेनिफिट हो रहा है, बहुत होता है उतना। तो यहां पर क्या हो रहा है कि मैंने इसको बेचना स्टार्ट कर दिया, तो उस दिन के एंड होते होते क्या होता है, कई बार ये वाला जो स्टॉक है वो 92 के बाद वो गिरना स्टार्ट हो जाता है और ये आ जाता है 85 पर। तो आप तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इसका प्राइस 95 पर जाएगा, लेकिन ये कितना आ गया 85। जरूरी नहीं है, मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको, हो सकता है ये एक्चुअल में 95 भी चला जाए, तो किसी दिन प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। लेकिन मैंने तो इसका गलत फायदा उठाया ना, मैंने तो पहले ही एक दिन पहले ही मुझे पता था कि मैं कल ये वाला रिकमेंडेशन देने वाला हूं, तो ये वाला स्टॉक आज ही खरीद लेते हैं और कल जब मैं रिकमेंडेशन दूंगा तो अचानक से तो स्टॉक का प्राइस भागेगा ही, और तब तक तो मैं इसको बेचकर बाहर निकल जाऊंगा। बाकी फिर स्टॉक का प्राइस जो होता रहे मुझे उसको मतलब नहीं है, फिर व्यूअर्स देखेंगे जो जिन्होंने इसको रिकमेंडेशन को सीरियसली लिया है वो इसके बारे में जानेंगे। तो ये जो डिफरेंस है दोस्तों, यहां पर hemant ghai ने इसी तरह फायदा उठाया। और वो कौन से किसके किसके अकाउंट से ट्रांजैक्शंस करते थे, खुद के से नहीं करते थे, वो करते थे अपनी मदर और वाइफ के थ्रू ट्रांजैक्शंस किया जाता था। तो ये सारी चीजें थी। अब देखिए इसके बारे में जो sebi है उन्होंने 1.5 साल का पूरा स्टेटमेंट निकाला, 1 जनवरी 2019 से लेकर 31 मई 2020 के बीच में, ये जो पूरा 1.5 साल का कार्यकाल है इसके बीच में उनके स्टेटमेंट देखे गए और उसको मैच किया गया कि जब भी वो रिकमेंडेशन देते थे अगले दिन, उसके पहले ही उनके अकाउंट में इतने सारे शेयर्स परचेज हो जाते थे, उनके वाइफ और उनके मदर के अकाउंट में पहले ही इतने सारे शेयर परचेज हो जाते थे और वही शेयर जो है रिकमेंड किया जाता था अगले दिन cnbc awaaz के शो पर। तो आपको समझ में आ रहा है कोरिलेशन कि ऐसा कैसे हो सकता है कि हर बार आप वही रिकमेंडेशन कर रहे हो और वो वाला शेयर आपके अकाउंट में पहले ही पड़ा है, तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। तो इसी के लेकर यहां पर जो sebi है उन्होंने इंक्वायरी बैठाई और पता चला कि ये सारी चीजें करने की वजह से उनको 2.95 करोड़ का यहां पर बेनिफिट हुआ। एग्जैक्टली आप यहां पर देख सकते हो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर उन्होंने करीब 2 करोड़ 90 लाख का फायदा उठाया और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर चा-, चार लाख सैंतालीस हजार का फायदा उठाया। इसको बीटीएसटी कहते हैं। बीटीएसटी का मतलब होता है बाय टुडे सेल टुमारो, मतलब आज आपने खरीद दिया, कल मार्केट खुलते ही आपने सेल कर दिया। आया समझ में? I hope कि I don't think कि इसमें कुछ ऐसा आपको प्रॉब्लम होगी। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको यहां पर समझाने की कोशिश की है। और यहां पर sebi ने यह बताया है कि ये जो भी किया है hemant ghai ने, उन्होंने यहां पर sebi का जो रूल है, रेगुलेशन है, जिसका नाम है prohibition of fraudulent and unfair trade practices रेगुलेशन, आई थिंक 2003 का शायद ये रेगुलेशन है, इसका एक तरह से उल्लंघन किया है, जिसकी वजह से यहां पर उनको बार्ड किया जाता है। वो किसी भी प्रकार से पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं कैपिटल मार्केट में। और इसकी जो कॉपीज है वो CNBC TV 18 चैनल को भी दे दी गई, न्यूज ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी को भी दे दी गई और उनसे बोला गया कि आप जो भी नेसेसरी एक्शन लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। तो इसी को देखते हुए जो cnbc awaaz चैनल है उन्होंने तुरंत hemant ghai को यहां पर टर्मिनेट कर दिया। आप यहां पर स्टेटमेंट देख सकते हो, that network 18 group has terminated with immediate effect mister Hemant Ghai. और यहां पर उन्होंने क्लियरली लिखा है कि हम सभी एम्प्लॉयज को प्लेज करवाते हैं पहले ही कि आप जो भी स्टॉक रिकमेंडेशन करोगे, ये चीजें करोगे, आप खुद उस चीजों को नहीं खरीद सकते हो, मतलब गलत तरीका आप नहीं अपना सकते हो। बाकी सबको ये चीजें समझ में आ ही जाती हैं। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाना चाहिए कि ये एग्जैक्टली हुआ क्या था और इनको क्यों बार्ड किया गया है। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, यहां पर आपको बताना है कि जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड है आपका दो स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.